असलाम अलेकुम आज हम बनाने जाने रमजान स्पेशल भूना राइस जी यह मैंने थोड़ी सी चिकन ले ली थी और इसे बॉयल कर लिया था इसमें मैंने तंदूरी मसाला, दही और एक चमश ओयल का डालके पका लिया था और मैंने दो कप राइस के बॉयल कर लिये थे अच्छा राइस आप कोई भी ले सकते हो अब बासमती राइस हो तो बासमती राइस ले सकते हो या रेग्यूलर जो भी आपके पास राइस हो वो ले सकते हो तो इसमें मेने सिम्ला मिर्च एक चोटी से कट्टी हुई ले लिए और हरी पयास ले लिये हैं मैंने हरी पयास यह थोड़ा हमें ज्यादा डालेंगे नाराइच तो इसके लिए हमें मिरच जो ठीड के लिएल दिना है तो पेले हम इसमें डाल देंगे चेगंगा जो हमारे पास थी वह चिकन डाल देंगे डालेंगेगो मिर्च ए इसे फांच मिली तक ये बोनेंगे हम और दो से तीन मिनिट हमेり से पकायेंगे कि दो से तीन मिनिट हमें इसे पकाना है भूनना है अब हम इसमें डालेंगे हरी प्यास थोड़ी सी और सिमला मिर्ची जो थी वो भी हम इसमें डाल देंगे और फिर इसे पकाएंगे चलाएंगे दो से टिन मिनिट इसमें हम साड़र मसौला डालेंगे यह स्टेज पर इसमें मैंने डाला है गरम मसाला दो टीस्पुन भरके जीड पाउडर मैंने इसमें डालके एक 3 मुर्ца फाणि डाल के छिकर्न ओंना है अच्छे से बहुना हैं पानी हमें तोड़ा तोड़ा डालना है कि मसाला अच्छे से भून जाए तो बस इसी तरीके से पकाना है और थोड़े थोड़े मसाले डालना है अच्छा इस टेस्ट पर हम तंदूरी मसाला भी डालेंगे आपको जो भी मसाला फेवरेट हो आप उसमें डाल सकते हो जरूरी नहीं है आपके पास चिकन का कोई अच स्पून मैंने चिली स्सोस दाला है और फिर इसे मैंने और इसे अच्छे से भूना है और फिर थोड़ा सा पानी डालें गे फिर इस तरीके सामें और दो-तीन मिनिट और पकाना है अब जो राइस हमने बोование कि ए थे वह अ currently ये में डाल और राइस को मैंने 90 पर से बोल किया तक हमें इसे भूनना है और थोड़ा सा पानी भी डालेंगे और मसाला भी है जो तंदूरी मसाला है वो भी मैं इसमें डालूंगी तो बस गैस यह बहुत ज्यादा टेस्टी बनते हैं बस इसमें गरम मसाला थोड़ा ज्यादा जाता है और बस इसे भूनना है आपके पास बहुत ही बच्चों को बड़ों को सब को बहुत ज्यादा पसंद आते हैं अब हम इसमें हरी प्यास डालेंगे इसमें हरी प्यास थोड़ा ज्यादा इसमें जाती है और अगर आपको डालना हो तो और भी आप कुछ भी वेजी टेबल डाल सकते हैं 32 में चिकन और जो हरी प्याज है वो ज्यादा कॉंटेटी में जाता है और उसका टेस्ट भी ज्यादा आता है ठीक है ज्यादा स्पाइसी बनाने के लिए मैंने इसमें तंदूरी मसाला दो तीस्पून डाला है और फिर मैंने से और पांच मिनित इसे मैंने भूना है तो यह राइस और मुझे रेडी हो चुके है आप लाजमी मुझे कमेंट्स में बताएगा आपको यह राइस कैसे लगे इंश थिनदे आपको यह राइस आपको झाल झाल झाल